आप अपनी खुद की गाड़ी लेकर अंदर जा सकते हैं इस रोड पे नॉर्मली धीरी-धीरी ही चलना चाहिए धीरी-धीरी चलने से आपको वाइड इनिमस दिखने के चांसे होते हैं में लिए सबसे बड़ा एक्साइटमेंट यह होता है कि मैं अपनी खुद की गाड़ी में चल रहा हूँ पीछे देखो सफारी जिपसी चल रही है यह देखो अब एक तो अब अब लुए आपको अनदर एपिसोड ऑफ रोड़ना टाइगर के एस एपिसोड में मैं हूं सारिस्का जंगल के अंदर सारिस्का टाइगर रजर्व के अंदर और मैं अपनी खुद की गाली से हूँ को अंदर 22 किलोमेटर अंदर पांडुपोल का मंदिर है हनुमान जी का बहुत पुराना बहुत भव्य मंदिर है उसके बारे में आपको आगे बताता हूं हम अभी वहां जा रहे हैं और सुबा के बज़रे हैं आठ बज़कर शे मिनट आठ बज़े ये गेट खुलता है आप अपनी खुद की गाड़ी लेकर अंदर जा सकते हैं मैं लखी हूं कि मैं सुबह च्वासा जल्दी आगया हूं मुझे उमीद है कि आगे मुझे कुछ वाइल्ड एनिमल्स तो जरूर दिखना चाहिए और अगर मैं लखी रहा तो लेपड और टाइगर भी इस रोड प यह कच्छी सड़क पांडू पोल के लिए जाती है और जंगल सफारी के लिए भी इसी रास्ते पर जिप्सी और कैंटर चलते हैं आज जो जिप्सी कैंटर जो सुबह गय होंगे वह आपको इस रोड पर देख भी सकते हैं बाकी यह साइड में जो जंगल है इधर भी कुछ ट्राक्स बने हुए हैं जिस पर अकसर जिप्सी और कैंटर जो है उधर भी मूव करते हैं लेकिन अपने प्राइवेट वेकल को आप इस में रोड से अलग लेके नहीं जा सकते हैं इस रोड पर नॉर्मली धीरी-धीरी ही चलना चाहिए धीरी-धीरी चलने से आपको वाइ बेस्ट में मुझे बीज लीज में कोई-कोई दिएर देख रहे हैं लेकिन थोड़ा सा सलक से अभी किनारे हैं वो लोगों यह सुबह सुबह निकलने का फायदा कर दो कर दो कर दो बहुत अच्छा भी सांबर डियर रिखा, मेल सांबर डियर बिल्कुल गाड़ी के सामने आ गया, सामने से क्रॉस कर गिया, बहुत अच्छी साइटी हुए उसके अच्छा लगता, यसलिए मैं सुरज और जल्दी आना चाहरा था, आले कि एक गुड़ी आगे या आगे भी ग बिस्टर्ब हो जाता है, लेकि चलो डिस्टर्स बना के चलें कोई शर्फ तो बहुत, शायद देख चाहिए कुछ आगे देख चाहिए, यह दो चीतल डियर देख रहे हैं अभी यह आफे यह दियर्स बिल्कुल रोड़ परिया है यह दियर्स बिल्कुल यहां साइड में द्हास कहा रहा है यह हमारी गाड़ी में चड़ा गया हलो शारे लकुल भाग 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 था रहे हैं, ओ तिरी में अभाग पर चेटल के दो तो वाओ f कि अब बहुत सारे चीतर डियाज है यहां पर अब है कि में अपनी खुद की गाड़ी में चल रहा हूं और पीछे देखो सफारी जिपसी चल रही है यह देखो उसे बास भांग रही है सफारी जिपसी चल रही है इसी रूट में कुछ लोग सफारी जिपसी से भी पांडुपोल मंदिर के दर्शन करने जाते हैं और बागी यह नॉर्मल सफारी जो नॉर्मल रूट से चलती है वो भी इसी पर चलती है हाँ हाँ तो आप इनके जंगल के अंदर जा सकते हैं काफी अंदर जा सकते हैं उसका फाइदा तो होता यह ठीपीट फैदा होता है झाल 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 यहां मैं आपको एक चीज़ और बता दू कि यह देखो solar panels लगे वे यहां पे इनफेक्ट रास्तान के हर जंगल में इस तरह के solar panels आपको दिख जाएंगे हैं यहां पे मुझे मोर दिख रहा है इसने अपने तो मैं यह बता रहा था कि solar panels जो है यहां से पानी निकाला जाता है इन solar panels की मदद से और इस तरह से छोड़ा जाता है पानी हर चेकर यहां पर छोड़ी छोड़ी से पॉंड्स बनाये हुए यहां पर अकसर टाइगर दिख जाता है इस तरह से डियर अगर दिख जाया ना क्रॉस करता हुगा तो गाड़ी आपको रोक खड़ा हो जाना चीए वह अच्छी साइटिंग देंगे आपको हर्बला कर नहीं भागेंगे धीरे-धीरे जाएंगे अच्छी साइटिंग देंगे यह अब ही अम लोग कोई 11 किलोमेटर चलके आए हैं मैं इसमें बोल रहा हूँ है कोई 11 किलोमेटर भी चलके आए हूँ और हमें 11 किलोमेटर और जाना है चौकी है बिसिकली और यहाँ पर आए हैं जब सफारी में आते हैं तो सफारी में भी गाड़ियां यहीं पर खड़ी होती है और यहाँ पर चेतावनी में लिखा है है भालू विचरन छेत रहे हैं भालू भी अब आ गया है सरिस्का में पहले सरिस्का में भालू नहीं थे अब भालू भी आ गायए अब जितना रास्ता हमने अभी तक टै किया है । उतनाही रास्ता आंडु-पोल मंदिर के लिए हमें और टै करना है कई सारी डियर्ज हैं यहां पर नील गाय भी है चीतल भी है सामबर भी है पीकॉक भी है खुला मैदान है सारे डियर्ज यहां पर चल रहा है कर दो लोगा पर चुला मैदान है एक लंगूर मेरी कार के ओपर अभी चड़ा हुआ है नेचे उतरा ही निए अभी तक को अभी गया वाँ आपना नमक चीनी अलग खा रहे हैं इनका कुछ अलग उनका कहना ता लेकिन हमने इनको आदब दिला दिला दिया है पराथा का हमारा पराथा बचा हुआ है रोटी बचा हुआ है हमने बंद्रों को डाल दिया यह नहीं करना चाहिए अब बचाहिए क्योंकि उनकी वह हैबिट नहीं और अगर एक बार अजया दिए आधी हो जाएंगों नमक रेगुलर मिलेगा नहीं और उसके कारण कई बार उनका दिमाजी संतुलन भी खराब हो जाता है तो वाइड डेनिमल्स को हम कई बार जो सोचते हैं न कि चलो कुछ खिला देते हैं कुछ दे देते हैं नेते वे चले जाते हैं यह गलत है इसी कारण से इनकी मतलब बहुत अधिक अबादी होना भी ठीक नहीं है बहुत अधिक अबादी अगर हो जाए बंदरों की तो भी वह अधिक नहीं और शहरों शहरी आबादी तो पुरा निर्भरी करती है हमारे खानों बे अंदर जो शहर में और यह जंगल के जो मंदर है उनको भी इस सब्सक्राइब इंतजार कर रहे हैं कि अभी कोई ने कोई आएगा अब कुछ ने कुछ खिलाएगा जिसी में गाड़ी वो मंकी जो हैं बिल्कुल गाड़ी के उपर आके चड़ जाते हैं सामने खड़े वारते हैं उनको लगते हैं उनको खाने को मिलेगा फिल्हाल जैसे से दिन चड़ रहा है जंगल और खुबसरत होता जा रहा है हाला कि जब धूप नहीं था तो ज्यादा सुंदर लग रहा झाल